तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India और स्वागत है आपका आज की इस video में जहां पे हम रैंक करने वाले हैं एक एक WWE के पेपर व्यू को जो हुआ साल 2020 में। वर्स्ट से शुरू करेंगे और बेस्ट तक जाएंगे। बहुत कमाल की video होने वाली है गाइज, तो फटाफट आप लाइक कर दें। और इससे पहले कि हम स्टार्ट करेंगे भाई, merry Christmas to all of you. मैं उम्मीद करता हूं कि आज का जो दिन है आप एंजॉय करें, अपनी फैमिलीज के साथ स्पेंड करें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते करते जो है इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करें और गाइज अच्छा अच्छा खाना खाएं, पूरा दिन जो है हमारा कमाल का जाए। It is a festive period और अनफॉर्चुनेटली इस साल की वजह से जो है हम उस हिसाब से सेलिब्रेट नहीं कर सकते जैसे कि हमेशा करना चाहते हैं, लेकिन जो भी है it is a good time to be positive. और आज के वीडियो गाइस बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। कौन सा पेपर व्यू आखिर WWE का सबसे बेकार था और कौन सा सबसे ज्यादा अच्छा था, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। और ये मैं कह दूं कि भाई इस साल जो पेपर व्यू की क्वालिटी थी वो ओवरऑल बहुत ज्यादा इंप्रूव हुई है, ये बात हम जानते हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो पेपर व्यू सिक्स पे हो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया, बात मैं क्लियर कर दूं। ये लिस्ट इसलिए है क्योंकि अगर कोई पेपर व्यू नीचे है उसका मतलब है कि उसके सारे ऊपर वाले पेपर व्यूज उससे बेटर थे और वो वो डिजर्व करते हैं। तो डेफिनेटली गाइज आप लोग लिस्ट में अपने ओपिनियन मुझे बताएं, कमेंट्स में अपनी लिस्ट बताएं, बेस्ट टू वर्स्ट या वर्स्ट टू बेस्ट जैसे भी आप रैंक करना चाहें। हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो है लैपटॉप पे मेरी लिस्ट रहती है, कुछ लोग पूछते हैं भाई यहाँ पे क्यों देखते हो, तो इस वजह से। और जो पहला पेपर व्यू आता है नंबर थर्टींथ पे गाइज वो है सुपर शोडाउन। आई थिंक पूरे साल 2020 में सबसे घटिया पेपर व्यू था पूरा WWE का, क्योंकि यहाँ पे गोल्डबर्ग और फींड के बीच में जो हमें देखने को मिला वो मैं फिर से याद भी नहीं करना चाहता, जिस तरीके से द फींड को बरी करा गया। उसके बाद एक अच्छी मोमेंट थी कि अंडरटेकर का सरप्राइज हमें जरूर देखने को मिला, लेकिन गाइस क्राउड जो था इस शो के अंदर कुछ खास होता नहीं है और हम जानते हैं कि super showdown one of the least favourite shows होता है फैंस के लिए भी, और इसी वजह से लिस्ट में लास्ट पर आता है। अब लिस्ट में हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे, तो यहाँ पे गाइस आता है नंबर ट्वेल्व पे एलिमिनेशन चेंबर पेपर व्यू, और ये वो शो था लास्ट जिसमें एक्चुअल फैंस आए थे, पूरी अरीना फुल थी। और गाइज यहाँ पे जो सबसे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट थी वो ये कि मेंस का कोई एलिमिनेशन चेंबर मैच ही नहीं था, मतलब जो मेन मैच लोग देखना चाहते हैं वो यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिला। अंडरटेकर की यहाँ पे भी एक सरप्राइज अपीयरेंस थी जो कि लोगों को देखने में अच्छी लगी। उसके बाद विमेंस के एलिमिनेशन चेंबर मैच में शेना बिजलर को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाया गया था और वो चीज कुछ फैंस को पसंद आई। टैग टीम का जो चेंबर मैच था वो एक अच्छा मैच था, और इसके अलावा Daniel Bryan versus Drew Gulak का भी एक मैच हमें देखने को मिला था जो कि एक काइंड ऑफ एवरेज मैच था, उससे बेटर ही था थोड़ा। लेकिन ये पेपर व्यू ट्वेल्थ पे इसलिए आता है गाइस क्योंकि इससे ऊपर जो पेपर व्यूज है वो इससे भी ज्यादा मुझे अच्छे लगे हैं। नंबर इलेवन पेपर व्यू की तरफ हम बढ़ते हैं। अब तो लिस्ट में आता है WWE Backlash 2020।
अब जब मैं रैंकिंग कर रहा था तो मुझे था कि भाई इसको थोड़ा ऊपर रखना चाहिए, लेकिन वो नहीं हो पाया क्योंकि जब मैं रैंक कर रहा था तो भाई मुझे इससे ऊपर डाला ही नहीं गया। जो एज वर्सेस रैंडी ऑर्टन का मैच था वो बहुत ज्यादा कमाल था, मतलब one of the best matches this year. लेकिन इसके अलावा अगर हम देखें तो ब्रॉन स्ट्रोमैन का वो stupid two on one handicap match था यूनिवर्सल टाइटल के लिए, आस्का वर्सेस नाया जैक्स का हमें मैच देखने को मिला। और उसके अलावा जो स्ट्रीट प्रॉफिट्स और वाइकिंग रेडर्स के बीच में जो हमें देखने को मिला भाई उसको तो मैं याद भी नहीं करना चाहूंगा, क्योंकि एक टैग टीम चैंपियनशिप मैच की हम उम्मीद कर रहे थे और जो WWE ने हमको दिया उस पर बस सब हंसते ही रह गए थे। तो ये पेपर व्यू जबकि एक मैच बहुत ही ज्यादा जबरदस्त था, ओवरऑल इसकी क्वालिटी गाइस उतनी भी कोई खास नहीं थी। नंबर टेन पेपर व्यू की हम बात करते हैं गाइस तो लिस्ट में आता है पे बैक का नाम, और ये वो शो था जब रोमन रेंस ने यूनिवर्सल चैंपियनशिप को रिक्लेम करा था द फींड और ब्रॉन स्ट्रोमैन को हरा के। कीथ ली की शॉकिंग विक्ट्री थी ओवर रैंडी ऑर्टन, जो कि किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा हो भी सकता है। लेकिन इसके अलावा जो हमें देखने को मिला guys Seth Rollins and Murphy against the Mysterio family, वो भी एक अच्छा मैच था और बाकी कुछ सिंगल्स मैचेस थे शो के ऊपर। तो ये डेफिनेटली लिस्ट में टेन पर है, लेकिन ये शो फिर से मैं वही कह रहा हूं कि अच्छा जरूर था और इससे पता लगता है कि WWE की जो पेपर व्यू क्वालिटी थी इस साल वो काफी अच्छी और कंसिस्टेंट रही थी गाइस। नंबर नाइन की हम बात करते हैं गाइस तो यहाँ पे आता है Extreme Rules the horror show pay per view, जिसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बुक करा गया था एक normal Extreme Rules pay per view के कंपैरिजन में। यहाँ पे एक स्वैम्प फाइट थी जो ब्रे वायट और ब्रॉन स्ट्रोमैन के बीच में हुई और साथ के साथ एक eye for an eye match था सेथ रॉलिंस और रे मिस्टीरियो के बीच में, और इन दोनों के बीच में फैंस के जो थे वो मिक्स्ड ओपिनियंस थे। मुझे काफी हद तक दोनों ही मैचेस पसंद आए, eye for an eye definitely better था और स्वैम्प फाइट एक ऐसा मैच था जो काफी लोगों के लिए एक मिस हिट रहा, मतलब जो एक्सपेक्टेशंस थी उस पर शायद वो मैच डिलीवर नहीं कर पाया। लेकिन इसके अलावा गाइस सिजारो और नाकामुरा यहाँ पे स्मैकडाउन टैग टीम टाइटल्स जीते थे और उनकी अच्छी रेन थी जब तक वो चली थी। और उसके बाद ड्रू मैकिंटायर डॉल्फ जिगलर से लड़े थे एक अजीब सी स्टिपुलेशन में कि सिर्फ जिगलर के लिए एक एक्सट्रीम रूल्स मैच है, लेकिन एक ठीक ठाक मैच में वहां पे ड्रू मैकिंटायर जीत गए थे। तो ओवरऑल ये एक अच्छा बैलेंस शो था। नंबर एट की हम बात करते हैं तो यहाँ पे आता है Money in the Bank pay per view. अब इस शो को WWE ने जो ब्रीफ केस वाला मैच होता है या फिर Money in the Bank match होता है उसके अराउंड बिल्ड करा गया था, क्योंकि पहली बार हिस्ट्री में ये एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया कि एक ही समय पर दोनों मैचेस होंगे और ये रिंग के अंदर नहीं बल्कि WWE के हेडक्वार्टर्स में होंगे। तो काफी सारी मजेदार मोमेंट्स इस मैच के अंदर थी, बहुत सारी फनी चीजें थी, लेकिन एट द एंड यहाँ पे आस्का जीत गई थी विमेंस का मनी इन द बैंक, जिससे काफी लोग सहमत थे, लेकिन ओटिस जीते थे मेंस का मनी इन द बैंक, जो कि उस समय में लग रहा था कि हाँ भाई कुछ स्पेशल हो सकता है। लेकिन बहुत से लोग इस बात से एग्री करते हैं कि भाई मनी इन द बैंक का कॉन्सेप्ट उस समय जो है हमें ऐसा लग रहा था कि कुछ बढ़िया होगा, लेकिन इस साल दोनों ही Money in the Bank briefcase का WWE ने कुछ खास यूज करा नहीं। लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ पेपर व्यू को जज कर रहे हैं तो बहुत सारी अच्छी चीजें भी थी, जैसे कि Seth Rollins and Drew McIntyre अमेजिंग मैच मेरी टॉप टू में था वो guys for the matches of the year और ये जो WWE चैंपियनशिप का मैच था, हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिला था। और उसके बाद आर ट्रूथ वर्सेस बॉबी लैशली एक ठीक ठाक मैच बेली वर्सेस टमीना फिर से एक ऐसा मैच जिसमें मैं बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं था। और इसकी वजह से शो जो है गाइस आता है नंबर एट पे। नंबर सेवन की हम बात करते हैं तो यहाँ पे आता है guys survivor series pay per view और ये वो शो था जहाँ पे एक्सपेक्टेशंस हमेशा फिर से बहुत ज़्यादा होती हैं। और रोमन रेंस वर्सेस ड्रू मैकिंटायर का जो एक अमेजिंग मैच हमें देखने को मिला, जिसके पीछे बहुत अच्छी स्टोरी लाइन थी। WWE के टॉप टू सुपरस्टार्स आपस में कोलाइड कर रहे थे, ये बहुत बढ़िया था। उसके बाद टीम रॉक का क्लीन स्वीप मेंस वाले मैच में जैसे हमें देखने को मिला, और लाना का लोन सर्वाइवर रहना, ये भी एक सरप्राइज़ था। तो WWE ने ओवरऑल कुछ चीज़ें यहाँ पे करी थी जो फैंस एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, और उसके बाद साशा और आस्का के बीच में कमाल का मैच, और उसके बाद ऑब्वियसली अंडरटेकर की फाइनल फेयरवेल वाली सेगमेंट एक ऐसी चीज़ थी ये जो रेसलिंग की हिस्ट्री बुक्स में लिखी जाएगी। ये लास्ट टाइम था जब अंडरटेकर एक WWE रिंग के अंदर थे और बहुत सी एक्सपेक्टेशंस थी, बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि क्या हो सकता है यहाँ पे, और काफ़ी लोग डिसअपॉइंटेड भी रहे इस चीज़ से, लेकिन इससे ये नहीं मतलब बनता कि ये शो बेकार था और ओवरऑल आई थिंक डेफिनेटली ये इस स्पॉट को डिजर्व करता है। नंबर सिक्स की हम बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे आता है clash of champions pay per view और अगर ओवरऑल मैं बात करूँ तो काफ़ी अच्छा ये शो था। रोमन रेंस वर्सेस जे ऊसो पूरे शो की हाईलाइट थी, मतलब क्लासिक मैच था, टी के ओ फिनिश उसके अंदर देखने को मिली। ड्रू मैकिंटायर और रैंडी ऑर्टन का वो एंबुलेंस मैच हमें देखने को मिला जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा था, उसकी स्टोरी लाइन कमाल थी। साथ के साथ सैमी जेन, जेफ हार्डी और एजे स्टाइल्स का वो लैडर मैच एक क्लेवर फिनिश थी उसके अंदर सैमी की तरफ़ से। और उसके बाद आस्का का भी छोटा सा सरप्राइज़ था कि उन्होंने बेली को चैलेंज करा, और जबकि वो मैच कुछ खास नहीं था, डेफिनेटली एक एलिमेंट था वो शो के अंदर। तो ये one of the better shows था WWE का इस साल, वो डेफिनेटली मैं कहूँगा। नंबर फाइव की हम बात करते हैं गाइस, तो ये था hell in a cell pay per view. अब रोमन रेंस इस पॉइंट पे बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो चुके थे अपने रिटर्न के बाद, और उनकी स्टोरी लाइन जो है वो जे उसो के साथ बहुत अच्छी चल रही थी, और जो दोनों के बीच का hell in a cell match हमें देखने को मिला वो बहुत ही ज्यादा अच्छा था, ये भी मेरे टॉप टेन में था। और बेली वर्सेस साशा बैंक्स का वो कमाल का मैच जो कि फिर से मेरी टॉप टेन की लिस्ट में था, वो भी इस शो पे था। और साथ के साथ रैंडी ने हराया था ड्रू को, और दो बड़े टाइटल चेंजेस इस शो पे थे, और मिज ने भी ओटिस को हराया था to become the mister money in the bank. तो overall very very good show, और रेसलिंग का तो भाई बात ही मत करो, ये शो बहुत ही बढ़िया था। नंबर फोर की हम बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे आता है समर स्लैम पेपर व्यू, जहाँ पे द फींड ने हराया था ब्रॉन स्ट्रोमैन को, और वो था एक फॉल्स काउंट एनीवेयर मैच। लेकिन जो सबसे बड़ी आइकॉनिक मोमेंट थी इस शो की और प्रॉब्ली पूरे साल की WWE के लिए, वो था रोमन रेंस का रिटर्न। मतलब जिसने एक्सपेक्ट करा था भाई वो तो भगवान है, क्योंकि बिल्कुल WWE ने हिंट नहीं दिया था कि रोमन वापस आ सकते हैं, कोई रूमर्स नहीं थे, और एब्सोल्युटली अमेजिंग सरप्राइज था, फैंस पागल हो गए थे और एक ऐसी चीज थी जो कि बहुत समय से वेट करी जा रही थी कि रोमन रेंस हील बन सकते हैं और वही वो मोमेंट थी जब रोमन ने अपना हील टर्न स्टार्ट करा था और गाइस उसको कोई नहीं भुला सकता। और इसके अलावा Drew McIntyre versus Randy Orton का मैच हमें देखने को मिला, सेथ रॉलिंस वर्सेस डोमिनिक का वो कमाल का फॉल्स काउंट एनीवेयर मैच और मैंडी रोज सोनिया डेविल की स्टोरी लाइन भी अच्छे से प्रोग्रेस कर रही थी। तो समर स्लैम भी गाइस एक स्टार्ट से लेके एंड तक मैं कहना चाहूंगा एक काफी अच्छा शो था। नंबर थ्री की हम बात करते हैं तो यहां पे आता है गाइस wrestlemania 36, WWE का सबसे बड़ा show in all the year और इस बार जो है उसको बहुत बड़ा चैलेंज मिला कि भाई उसमें फैंस नहीं आने वाले और WWE ने पूरा एडी चोटी का दम लगा दिया कि इसको हम स्टेडियम में कर सकें, लेकिन एट द एंड हमें ये परफॉर्मेंस सेंटर से देखने को मिला जिसने एक्सपेक्टेशंस को बिल्कुल आसमान से जमीन के नीचे गिरा दिया था। और गाइस अब यहां पे WWE ने एक नया आइडिया निकाला कि एक दिन नहीं दो दिन में रेसलमेनिया करेंगे ताकि एक बहुत लंबा और बोरिंग शो ना बने। And I think it was a very good decision क्योंकि ओवरऑल इस शो को अगर हम दो नाइट्स पे जज करें तो एक अच्छा पेपर व्यू था। बोनयार्ड मैच की अगर हम बात करें जो कि मेरे लिए मैच ऑफ द ईयर था गाइस, वो इस शो में था। फायरफ्लाई फन हाउस मैच, जबकि एक मैच नहीं था, कुछ नया जो हमें देखने को मिला। एज वर्सेस रैंडी ऑर्टन था यहाँ पे और उसके बाद Seth Rollins versus Kevin Owens, John Morrison वाला वो जो ट्रिपल थ्रेट मैच था कितना कमाल का, वो भी लैडर मैच था। और उसके बाद यहाँ पे ड्रू मैकिंटायर ने जो अपनी मोमेंट अचीव करी और बिना क्राउड होते हुए भी वहां पे जो है बेसिकली गाइस उन्होंने हरा दिया ब्रॉक लेसनर को और हमें बाद में पता लगा कि उन्होंने बिग शो को भी हराया है। तो ओवरऑल ये पेपर भी अच्छा था और कुछ चीजें बिल्कुल अच्छी नहीं थी जैसे ब्रॉन स्ट्रोमैन अगेंस्ट गोल्डबर्ग और एक दो चीजें और जो फैंस को बिल्कुल पसंद नहीं आई और इसकी वजह से best pay per view of the year नहीं है, नंबर थ्री पर है। नंबर टू की हम बात करते हैं गाइस तो यहाँ पे आता है इस साल का आखिरी पेपर व्यू जो कि था टेबल्स लैडर्स एंड चेयर्स। और अगर आप लोग कहते हैं कि भाई हाँ इसको लिस्ट में नंबर वन पे डालना चाहिए तो मुझे उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये पेपर व्यू शुरू से लेकर एंड तक बहुत ज्यादा अच्छा था। मतलब मैं ये कहना चाहता हूं कि भाई कोई गलती इसके अंदर निकालनी मुश्किल है। और रोमन रेंस जो केविन ओवेंस के साथ उनका मैच देखने को मिला, इट वाज अनबिलीवेबली गुड। मतलब story telling, wrestling, spots, moments, हर चीज थी उस मैच के अंदर। और आई थिंक ये मैच इतना ज्यादा अच्छा था कि इसकी वजह से शायद ड्रू वर्सेस एजे जो है वो थोड़ा सा हमें फीका लगा, जबकि वो मैच अपने आप में बहुत अच्छा था, उसके अंदर कैश इन वाला एलिमेंट था। तो ये गाइस बहुत अच्छा शो था। और फायरफ्लाई इन्फर्नो मैच जो एक ऐसा मैच कुछ ही दिन पहले स्टिपुलेशन अनाउंस करी गई, सबको लग रहा था एक सिनेमैटिक मैच होने वाला है, लेकिन WWE ने रिंग के अंदर एक स्पेक्टिकल दिया और विजुअली मुझे नहीं लगता कि उससे अच्छी कोई हमने ज्यादा चीजें देखी हैं। I think Firefly Inferno और बोनयार्ड मैच विजुअली दो सबसे कमाल की चीजें हैं जो इस साल रेसलिंग में सारी कंपनीज मिला के भी मैंने अपने आप देखी है। तो भाई ये चीज मुझे बहुत बढ़िया लगी थी। और इसके अलावा ऑब्वियसली शार्लेट फ्लेयर का रिटर्न हमें देखने को मिला, हर्ट बिजनेस रॉ के टैग टीम टाइटल्स जीत गए जो कि एक बड़ी मोमेंट थी।
And overall this was amazing. और साशा बैंक्स कार्मेला का भी मैच जो कि मैं इतना अच्छा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, वो भी बहुत बढ़िया था। लेकिन एक ऐसा पेपर व्यू जो कि इस साल का गाइस मेरे लिए है the best of this year, it's the Royal Rumble pay per view. और इसके पीछे कुछ रीजंस हैं। सबसे बड़ा रीजन है मेरे लिए एज का रिटर्न, क्योंकि Edge was my favourite superstar जब वो WWE में थे, सीएम पंक और एज और Jeff Hardy, these were my top 3 in that time. और एज जब रिटायर हुए थे मुझे, मुझे मतलब उनके लिए बहुत बुरा लगा था। और अब जब वापस आए वो भाई, मतलब किसी को एक्सपेक्टेड था कि एज आ सकते हैं, लेकिन जब एज आए तो भाई इट एब्सोल्युटली वाज अमेजिंग। हम पागल हो गए थे, शौक रह गए थे और उस मोमेंट को हम बार बार लिव करते हैं और हमेशा हमारे को गूजबम्स आते हैं। और उसके अलावा मेंस का जो रॉयल रंबल मैच था, probably the best Royal Rumble match कुछ बोलेंगे इन द हिस्ट्री, जो कि एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि ऐसे मैचेस को बुक करना मुश्किल है। और ड्रू मैकिंटायर की यहाँ पे जिस तरीके से विक्ट्री का जो पाथ था, जो रोड टू मैकिंटायर पुश था, वो बहुत अच्छे से WWE ने बुक करा था गाइज। और इसके अलावा भी कुछ काफी कमाल के मैचेस थे शो में, जैसे कि डैनियल ब्रायन और फींड का स्ट्रैप मैच। मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि फींड इतना अच्छा मैच दे सकता है, लेकिन ब्रायन ने यहाँ पे उनके साथ एक किया। और Roman Reigns versus King Corbin का भी जो फॉल्स काउंट एनीवेयर मैच था वो एक्सपेक्टेशन से बेटर था। इनफैक्ट यूएस टाइटल का अंड्राडे वर्सेस हुम्बर्टो वाला मैच भी गाइज एक ऐसा मैच नहीं था जिसको हम बहुत बेकार बोल सकते हैं। तो ओवरऑल ये पेपर व्यू अच्छा था। आई थिंक शार्लेट फ्लेयर के रॉयल रंबल के जीतने के अलावा इस पे सारी चीजें जो है हमको पसंद आई थी। और अगर शेना बेजलर यहाँ पे रॉयल रंबल जीतती तो ये मतलब बिल्कुल आइसिंग ऑन द केक वाली बात हो जाती। तो ये बहुत क्लोज है। अगर टीएलसी को मैं नंबर 1, रॉयल रंबल को 2 भी रख दूं तो मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये है गाइस मेरे वर्स्ट से best wwe के इस साल के पेपर व्यूज। अगर आपको video पसंद आई है इसे लाइक करें। उम्मीद करता हूं कि आपको और ऐसी वीडियोस के लिए वेट रहेगा, क्योंकि एक फाइनल वीडियो जो 2020 के रिलेटेड आने वाली है वो होगी guys my full wrestling review. उसकी मैंने एक पोस्ट डाली थी, वो एक दो दिन और मेरे को दो, मैं वो वीडियो भी लेके आऊंगा जिसमें मैं बात करूंगा कि रेसलिंग एज अ होल मुझे साल 2020 में कैसी लगी। तो गाइज उसके लिए आप स्टे ट्यून्ड रहें। Thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं wrestle India.